Hello everyone, कैसे सबी लोग, वी कपता सबी लोग बहुत इच्छ होंगे, welcome back, this is your other, भईया, back again with a brand new video और आज हम बात करने वाले है class 10 के सबसे important topic को लेकर जो की है class 10 की किताबे कि भईया हमें कौन सी किताबे पढ़नी चाहिए अब देखो, ये एक ऐसा topic है, जिसको लेकर बच्चे साल भर scam होते रहते हैं क्यों ही अब, क्योंकि कोई एक ग्यानी पूरिश आएगा, आपको बोलेगा, देख लिए ये किताब बहुत important है, ये किताब तो करनी पड़ेगी, तुम वो किताब खरीद के लिए होगे फिर कोई दूसरा ग्यानी पूरिश आएगा, तुम में बोलेगा, ये किताब बहुत important है, ये खरीद ने, ये करना बहुत important है, तुम वो किताब खरीद के लिए होगे फिर तुम NCRT गोल के बैटी होगे, कोई और एक ग्यानी पूरिश आएगा, तुम को बोलेगा, आप ये NCRT करने की ज़रूरती नहीं है, NCRT बिल्कुल important होती नहीं, तो साल भर ये चक्रवी में तुम फसे रहते हो, और समझ ही नहीं आता कि ये कौन सी किताबे करनी चाहि हो, ठीक है, मैं पिछले पात सालों से हाँ पर पढ़ा आ रहा हूँ, तो मैं इतना बहुत अच्छी नरीकिसे जानता हूँ, कि कहां से सवाल आते हैं, कहां से पढ़ना होता है, और कहां से आपको maximum knowledge मिलेगा, तो बैट बिंग से अगर आप नहीं हूँ, मैं आपको बता करते हैं, अब मैं सीधा मुद्दे पर आऊँगा, हमें किन्ड किताबों की जरुरत है, वो मैं आपको डिसकर्स किया है, लेकिन हम लोग शुरुबात करते हैं, सबसे पहले ये बात के साथ ले, कि कभी भी आप ये मत सोचना कि जितनी जादा किताब है, उतना जादा knowledge, कि कि अगर मैं दस किताब लेकर आजाओंगा, मैं टॉपर बन जाओंगा, ऐसा नहीं होता है, तुम टॉपर स्रिफ दो किताबों से भी बन सकते हो, और यार यार ये मैंने कितने हजारों बच्चों को ये चीज करते हैं, देखा है, हम जब दसी में थे हमारे पास को येसी हज पहली होती है हमारी NCRT, जो कि prescribed book है, जो कि हमारे syllabus के अंदर included है, जो कि हम खरीद के लाते हैं, एक बात बहुत important धान रखने वाली ये है, कि NCRT latest edition की खरीद के लाना, दो option आपके पास में, या तो आप NCRT की PDF से पढ़ो, लेकिन मैं recommend नहीं करता है कि आप PDF से पढ़ो, तो जो लेटिस्ट एडिशन की NCRT जिसके अंदर से लेबस डिलीटिड है वो आप पच्चेस करके लाना, या फिर दूसरा option ही है, कि लेटिस्ट NCRT और अपनी NCRT बुक को मैच करना, और उसमें से जो जो डिलीटिड है, लेटिस्ट में जो जो डिलीटिड है, वो अपनी जिसके मैच में कुछ एक्सराइस डिलीटिड होंगी, तो वो इसमें से कट कर देना, ठीक है जी? और डूसरी टैप की बुक होती है, अले फ्रेंस बुक्स, यानि कि गाइड बुक्स, जो कि हम एक्स्ट्रा परचेस करके लाते हैं, जिसके अंदर कॉंसेप्ट को लेकर और इंफर्मेशन होती है, चैप्टर को और easy तरीके में समझाया होता है, आसान भाशा में समझाया होता है, तो यह दो टैप की किताबे हम जंदरली देखते हैं, अब बच्चे क्या करते है, बच्चों को लगता है कि यह यह किताब तो है फालतू, इस से पटने हो पोई में फातू किताब है क्या हमें इससे नहीं पढ़ना चाहिए समझते हैं सबसे पहली और बहुत इंपॉर्टन बात है आपकी नमबर वन प्रायरिटी होनी चाहिए इससे बढ़कर कोई किताब नहीं है तो भाई सोशल साइन्स और मैथेमेटिक्स इन दोनों के अंदर आपको वो NCRT की सबसे ज़्यादा रेक्वायर्मेंट है समझने मेरी बात को इसलिए कभी भी गलती से भी यह मत समझ लेना कि वह यह NCRT इंपॉर्टन नहीं है क्योंकि सवाल NCRT में से बनके ही आते है NCRT के कॉंसेप्ट को इस्तमाल कर रहा हूं क्योंकि आगे जाके इसकर इस प आगे हम लोगों ने बहुत इंपॉर्टन पिस्कस कर ली है आगे हम लोग चलते हैं .. नमबर टू、 No References को आपको refers Best books खरीदने की जरूरत दरही हैं.. यहां बार मैं रेक्वित की बत कर रहा हूं.. यहाने कि वो बुक्स जिसके अंदर आप lyricsी और इ convincing कि ईत स्बीन गश्च कि NCRT की लाइंगविज संभना सोड़ा सा डिफिकल्ट होता है और इसी लिए आप क्या करते हो सबसे पहले आप लेक्चर देखते हो है ना या फिर आप स्कूल में लेक्चर अटेंड करते हो अपनी कोचिंग में अटेंड करते हो उसके बाद में फिर आप NCRT पढ़ते हो य ठीके जी दूसरी बहुत इंपोर्टन बात जंदरली हम यह फॉलो करते हैं कि लेक्चर देखा फिर NCRT करेंगे तब क्या होता था कि हमें स्कूल में जो पढ़ाया जाता था कोचिंग में पढ़ाया जाता था वो हम पढ़के आते तर NCRT कोल के बैच जाते थे अब मानलो क क्यों टॉपिक समिझ में नहीं आ है तो क्या करेंगे तब हम इस तो में सब्सक्राम करते हैं किसी भी किताब से जादा अच्छे से तुमें वीडियो से ही समझ में आएगा ठीक है तो तो तुमने वो वीडियो देख लिया चार्ज की नोड़ से बना लिये चार्ज कंप्ली रेफरेंस बुक की ज़रूरत तब पढ़ती है जब आपको NCRT की लाइंग्विज समझ में ना आएं बहुत सारे बच्चों को नहीं आती इसलिए पहले लेक्चर देखते हैं फिर NCRT पढ़ते हैं अब तो आपके लेक्चर देखने को अप्शन भी है इसलिए ध्यांद रहतना है कि आपको रेफरेंस भुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है कि मैं दस रेफरेंस भुक लेकर आजाओ साइंस की अलग सोचल की अलग मैंस की अलग ठीक है अगर आपके पास में है अगर आपको पसंद है पढ़ना तो बात अलग है लेकिन ऐसा रेक्मेंडेट मंन मैं मैं रेकमेंड नहीं करूं कि नहीं यह करना ही पढ़ुगा तो ही नहींति पर सटाइगे टिक है इस ना मस्ट है इस हो सब बहुत पास नीज ज़रूरत आता हूं यह चीज नोट दा कर लो NCRT करना बहुत important है, हम लोग करेंगे NCRT में concept जो दियों में है NCRT के अंदर जो topics हैं वही से सवाल आते हैं, बिल्कुल सही बात लेकिन एक बहुत बड़ी problem NCRT में ये है, आज की rate में कि NCRT के अंदर आपको type of questions नहीं मिलते जो exam के अंदर आते हैं अगर तुम पिछले साल का paper उठा के देखो उसके पिछले साल का उठा के देखो आपको दिखेगा कि जिस type के सवाल आते हैं वैसे questions NCRT में हैं ही नहीं हाँ, उस सवाल का concept ज़रूर explained है फ़राख है, इसलिए में तुम को बोलता था सवाल भी करने होती है, ठीक है आपको question के concept के साथ-साथ questions भी करने होते है तब जाके आपका वो concept strong होता है और इसलिए बहुत important है कि आपके पास एक question bank हो इसलिए में तुम को बोला कोई reference करेंने के जरूरत नहीं कोई extra book करेंने के जरूरत नहीं लिकिन एक question bank होनी चाहिए क्योंकि जब आप question bank खरीदोंके तो आपने क्या किया lecture देखा बहुत easy उसके बाद अपने NCIT पड़ी और उसके बाद उसके सवाल सॉल करने के लिए आपने question bank इस्तामल करने है question banks के अंदर हर टाइप के सवाल होता है question banks के अंदर आपके PYQs होते हैं important one marker होते हैं two marker होते हैं एक बहुत important चीज जो कि पिछले दो-तीन सालों से इंट्रद्यूस हुई है वो है assertion reasoning questions और case based questions यह दो answered app के questions है जिसमें आपका concept check होता है और यह सवाल NCIT के अंदर नहीं होता है I don't know क्यों नहीं है आने चाहिए आने वाल editions के अंदर लेकिन फिलार के लिए नहीं है इन सवालों को प्रैक्टिस करने के लिए आपको एक extra किताब लेनी ही पड़ती है तो इसलिए मैं आपको बार-बार recommend करता हूँ कि आपको question bank खरीदनी चाहिए मैं आपको कभी नहीं बोलता है कि और तुम दस किताबे लेक्या हो ठीक है ये मेरी किताब है चलो ये मेरी किताब खरीदो मैं author नहीं हो simple सी वात मैं तुम को चीज़े recommend कर सकता हूँ कि हाई ये किताब अच्छी है तुम कर सकता हूँ इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि question bank का purchase कर सकता हूँ तो तो तुमने मेरी बात अगर धंक से सुनी है तो एक बात तुम्हारे दुमारे में clear होगी होगी कि NCRT is God ठीक है उससे उपर का दर्जा किसी का नहीं है NCRT कर मैंने कर लिए लेक्षित मैंने देख लिए तो मुझे अगर questions प्राक्टिस करने है तो मैं बढ़ूँगा question banks के उपर ठीक है very good अब कौनसी question bank का purchase कर सकते हो मैंने आपको बहुत बारी चीज़ बता रखी है आपको कर question bank purchase करनी है मैंने ओस्वाल की question bank recommend कर रखी है इसके अंदर बहुत सारी चीज़ है मतलब आपको काफी सारी चीज़ देखने को मिल जाएंगी इसके अंदर आपको flowchart देखने को मिल जाता है one marker questions है assertion reasoning case based questions है पिले साल के paper sold है ठीक है प्लस थोड़े बत कॉंसेब्स भीज़ें कर दिये हैं तो all in all आपको इसके अंदर बहुत सारे सवाल देखने को मिल जो कि अपको प्रैक्टिस के एंपॉर्टन तो आपको पर्चेस कर सकते हैं तो आपको इसलिए अपको पुरानी किताब चुप्का देते हैं तो इसलिए आपको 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 आफलाइन भी खरीज सेटे हो टेक है तो यह बात हमने समझ ली नेक्स्ट बहुत इंपोर्टन चीज है नोट्स ठीक है अपने NCRT कर लिए अपने Question Bank से सवाल करने क्योंकि देखो और कोई तरीका निये Question Solve करने का कब तक इंटरनेट पर टाइप करते रहोगे Class 10 Important Questions कोई मतलब नहीं है बार बार अपने को स्क्रीन पर आके नहीं देखना बार बार इंटरेट पर आके नहीं देखना आपने को किताब है सामने उसमें से सॉल्व करेंगे, खतम बात Next, बहुत इंपॉर्टन चीज है Notes मैं हमेशा हर साले बात बोलता हूँ मेरे Notes का अवेलिवल है पढले की आप पर completely free में सभी के लिए अवेलिवल है आप जाओ, पढले की आप डाउनोड करो वापर free Notes वाले course पर जाओ एंडरोल करो easily आपके पसमें सारे Notes आजाएंगे और Notes बहुत high quality के Notes है इने हमने specially iPad पर बला है हर concept कवर किया है आसान से आसान भाषा में जिसमें तुम समझ पाओ तो आपके Notes easily मिल रहेंगे completely free अपनी पढले की आप के अंदर मेरी और आपकी पढले की आप के अंदर दूसरी बहुत important चीज़ हमने one page Notes बना रखे है one page Notes ऐसे Notes होते हैं जिसके अंदर यह देखो एक पेज है इस एक पेज के अंदर हमने पूरा का पूरा चैप्टर कवर करवा रखा यह Power Sharing के Notes है अगर तुमने सिर्फ और सिर्फ यह एक पेज पढले लिया तो तुमारा पूरा Power Sharing क्लियर है सवाल जो आएगा इसमें से आएगा गिरेंटी के साथ क्या रहा है हलाकि मैं यह रिकमेंड नहीं करता कि सिर्फ OnePage Notes पढ़ो यह Revision के लिए बहुत अच्छे होते है लेकिन आपको यह Notes बहुत ज्यादा काम आएंगे यह OnePage Notes भी हमने completely free में डाल रहे है इसका भी कोई चार्ज नहीं है तो आप ने Notes नकर डाउनलोड नहीं किये आप डाउनलोड कर लो उसके इंदर आपको Notes मिल जाएंगे तो अगर मैं आपको सिंपल सी भाषा में समझाओं NCRT Question Bank और अपने Notes इस सब मिलाके आप easily 98% स्कूर कर सकते हूं आप दो important सवाल बचते है थोड़ा सा पीछह आते है कि भाईया हमें RD Sharma या RS Agrawal करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए इस सवाल का जवाब मैंने लास वीडियो के अंदर भी दिया था RD Sharma और RS Agrawal बहुत तगड़ी किताब है बहुत अच्छी किताब है Mad respect for these books लेकिन एक बात समझो कि अगर आप सीधा NCIT solve करने की बजाए RD Sharma पर जंप कर जाओगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा आप बोलो कि या match बहुत टफ लगती है आपके school में करवा रहे होंगे no doubt नहीं जो coaching करवा रहे होंगे no doubt लेकिन at the end उन में से सवाल नहीं आते हैं आते हैं तो बहुत limited आते हैं जो कि पिछले 10 सालों में पूछे जा चुके हैं वैसे ही सवाल repeat होके आते हैं इसलिए एक बात बहुत important समझना ये बात आपको कोई नहीं बताता और ये समझना बहुत important है कि अगर आप मैट्स में स्ट्रगल करते हो अगर आपको मैट्स से डर लगता है और फिर भी आप सोचते हो कि नहीं मैं RD शर्मा भी सॉल्व करूंगा मत करो required नहीं है कितनी बार में ये बात चिला चिला कि तुमको बता चुका हो required नहीं है ठीक है अगर आप math enthusiast आपको math सॉल्व करना पसंद है आपको math बहुत अच्छा लगता तो आप RD शर्मा रे सगरवाल करो ना कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर आप मैट्स में वीक हो आप शुरवात करो NCRT के साथ में NCRT की बैक एक्सवाल करो ठीक है जो question bank खरी दिये वो solve गरो अगर यह हो जाता है math mentors develop आज हो जाता है तो फिर RD शर्मा करो रे सगरवाल करो अपने free time में मज़ा आता है वो solve करने में सवालों को अगर आप सिर्फ class 10 के हिसाब से मुझसे पूछो ऐसा required नहीं है कि RD solve करो के तो ही 95% ठीक है यह बात में आज बहुत important clear कर देता हूँ आपकी school में आपको बताया होगा RD से सवाल आते है वो सवाल अल्डेडी 10 साल में पूछे जा चुके है और आता है तो मुश्किल से एक सवाल आएगा जादा सजादे एक सवाल आजाएगा इसका मतलब यह थोड़ी है कि हम अपना पूरा टाइम लगा दे उसके पीछे जिसमें हमको समझी नहीं आ रहा है फिर तुम बोला कि यह मैच टफ लगती है RD ऐसी किताब है जो कि सहूलियत से आराम से सॉल्व करने वाली किताब हड़ी में सॉल्व करने वाली किताब नहीं है वो तो RD को प्रैक्टिस बनाना पड़ेगा अगर आपको मैच में मजा आता तो इसको प्रैक्टिस बनाओ रोज को रोज सॉल्व तो मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा मेरी जान देखो मैं आप लोगो बोला कि नोट्स फ्री में अवेलेबल है वन पेज नोट्स फ्री में अवेलेबल है हमने जो योधा बैज और अनंध योधा बैज लॉण्च की थी बहुत अफॉरीबल प्रैस में लॉण्च की थी 2000 रूपई में पूरे साल भर का कोर्स और तीन जरुप में including books हम लोगों ने अपने जेब से पैसा खर्च करके बच्चों की घरों तक books पहुंच वाई है डिलेवर करवाई है तो हमारा गोल यहां पर यह नहीं कि maximum से maximum बच्चे ले लो और पैसा बना लो हमारा गोल यह है कि कम से कम fees में कैसे सभी बच्चों तक education बहुत सबता है ठीक है दूसरी बात मेरे पास कुछ mails आए कि भाईया हम यह भी afford नहीं कर पार है हमारी condition इतनी अच्छी भी नहीं है कि हम यह course भी afford कर पार है किसी कि कि किसी के पिताजी कि जॉब चली गई है फिर किसी के घर में है financial तंगी है financial problem है देखो आपको भी चिंता करने की जरूरत नहीं है मैं हूँ यहाँ पर मैं आपके लिए YouTube पर भी content लेकर आऊँगा YouTube पर भी lectures लेकर आऊँगा app के अंदर भी आप लोगों के लिए free content लेकर आऊँगा ठीक है मज चिंता करो आपको अगर लगते हैं आपके लिए कोई नहीं है मैं हूँ मैं खड़ाओ में आप पर मैं तब तक खड़ाओं जब तक मैं एक एक बच्चे तक यह education नहीं पहता देता promise है लगा ठीक है बस एक चीज मैं आप सभी से बोलूँगा कि यार आप मेरा परिवार हो मेरी फैमिली हो इसलिए एक ही चीज बोलूँगा कि आप सपोर्ट करते रहो प्यार दिखाते रहो क्योंकि जब आप एक प्यारा कॉमेंट नीचे छोड़ते हो जब आप बोलते हो नहीं भईया अच्छा लगा वीडियो मजा आया मुझे 10 नए वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिल जाता है 10 नए लेक्चर्स रिकॉर्ड करने का मोटिवेशन मिल जाता है कि नहीं यार यूट्यूब पर भी और लेक्चर्स डालेंगे आपके लिए बस एक चीज़ आपका प्यार आपका सपोर्ड तैट से जादा हमारा फ्यूल है नहीं अनिसली बता रहा हूँ ठीक है जी दिल से love you all मैंने आपको मेरा honest opinion दे दिया है किताबों के बारे में कि आपको क्या किताबे चाहिए required है इसके अलावा आपको और किसी चीज़ के requirement नहीं है साल के end मैंने के आद आप खुद बोलोगे कि भाई या सही बात कह रहता है मैंने फाल तुम्हें दोस किताबे खरी दी वादा है लव यू अल टेक केल जए हिंद वन्ने मातरम बाई